जब हम किसी इंसान को बुला नहीं पा रहे हैं, तो क्या इस सच होता है कि वो सामने वाला आदमे भी हमें बुला नहीं पा रहा? हमें डेली जो इतने सपने आते हैं, क्या उसका हमरे रियल लैप से कुछ कनेक्शन होता है? तो दोस्तों आज जानेंगे कुछ साइकोलोजिकल पंदरा फैक्ट तो वीडियो के एंड तक बने रहेगा अगर आप कोई चीज भूल गए हैं और उसको याद करना चाहते हैं, तो अपनी आखे बंद कर लो और उसके बारे में सोचो इससे आपको चीज याद आदे में मदद मिलेगी अभी के जो हाइर एजुकेशन वाले स्टुडेंट है, वो पढ़ाई का इतना स्ट्रेस लेते हैं जितना 1950 में एक पागल आदमी स्ट्रेस लेता था आप सोने से पहले जिस आदमी के बारे में सोचते हैं या तो आपके दुख का रिजन होता है या फिर खुशी का अगर कुछ दिर सोने के बाद आप अपने बोड़ी को ऐसा रियलाइस करवाते हैं हां कि मेरी पूरी तरह से नींद हो चुकी है तो उस वक्त आपका दिमाग भे मान लेता है कि आपके नींद अच्चे से पूरी हो चुकी है जो लोग ज़्यादा जुट बोलते हैं वो दुसरे लोगों का जुट आसानी से पैचान पाते हैं जो आदमी दुसरों को खुश रखने की कोशिश करता है वो अखिर में उदास और अखिला रह जाता है जिन लड़कियों का IQ जादा होता है उन्हें लड़का धुनने में काफी प्रब्लम आती है जब आदमी मरता है तो उसके बाद उसका दिमाग 7 मिनिट तब जिन्दा रहता है और अपनी पूरी जिन्दगी को वो एक सपने की तरह देखता है जिन बातों को हम सिधे सिधे नहीं के पाते उन बातों को हम मैसेज के सहारे कहते हैं अगर आप अपना ज्यादा समय पॉजिटिव थिंकिंग वाले लोगों के साथ बिताते हैं तो डेफिनिटली आप भी कुछ रहने लग जाते हैं रोना हमारे शरीर के लिए काफी ज्यादा अच्छा रहता है यह बात सच है अगर हम किसी को बुलाने की कोशिश कर रहे हैं बट हम उन्हें भूल नहीं पा रहे हैं तो डेफिनिटली ओ सामने वाला आदमी भी आपको बुलाने बारा तो आज हमने जाने पंतरा सैक्लोजिकल फैक्ट तो दोस्तो में मिलती हूँ आपसे नए वीडियो में कुछ नए और मज़़र फैक्ट के साथ तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक कर धीजेगा तो आपको सबसे जबा कौनसा फैक्ट पसंद आया कमेंट में ज़रू बताना वीडियो को लाइक, शेर और चानल को सेस्क्राइब ज़रू कर दो तो दोस्तों मैं मिलते हूँ आपसे नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई